ग्रुप सी के बत्तीस हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया के लिए करना होगा 19 दिसंबर तक इंतजार। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की अपीलों के साथ ग्रुप सी के बत्तीस हजार पदों के बचे ग्रुपों का पेपर लेने के लिए अलग से दायर होगी अर्जी। एडवोकेट जनरल ने बचे ग्रुपों का पेपर लेने सिंगल बेंच के ऑर्डर पर रोक लगाने का किया था आग्रह। हाईकोर्ट में सुनवाई हुई, मगर प्रतिवादीगण को सर्विस पूरी नहीं होने के कारण अगली तारीख तक सुनवाई टली। सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के दावे की फिजिकल वेरिफिकेशन पहले नहीं करा सकते, एडवोकेट जनरल ने कहा। आयोग ने उलझन पैदा कर दी है, ढूल ने कहा। ग्रुप नंबर छप्पन के पेपर में रिपीट सवाल का मामला भी है लंबित, अंकुर सिधार ने कहा। हम अगले सप्ताह बचे ग्रुपों का पेपर लेने की अर्जी दायर कर देंगे, एडवोकेट जनरल ने कहा। खंडपीठ के सामने एडवोकेट जनरल बलदेव महाजन ने सिंगल बेंच के ऑर्डर के अनुसार सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के दावे की फिजिकल वेरिफिकेशन कराने पर कहा कि चयन के बाद फिजिकल वेरिफिकेशन कराई जा सकती है, मगर चार गुना बुलाने के लिए यह फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं कराई जा सकती है। इसमें तो एक साल से ज़्यादा का समय लग जाएगा। अपीलों के प्रतिवादीगण की तरफ से पेश एडवोकेट रविंदर ढूल ने कहा है कि सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के दावों को दावों की वेरिफिकेशन ही तो ज़रूरी है। ढूल ने बताया कि एडवोकेट जनरल की तरफ से पूरा प्रयास किया गया है कि ग्रुप नंबर छप्पन सत्तावन के रिजल्ट पर लगी रोक हट जाए और सिंगल बेंच के ऑर्डर पर रोक लग जाए, मगर अदालत की तरफ से सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंकों के दावों को वेरिफिकेशन पर ही क्वेरी थी। ढूल ने खंडपीठ से कहा है कि ईएसएम कैटेगरी की तरफ से हैं, जबकि कैटेगरी की तरफ से दूसरे एडवोकेट हैं।